दोस्तों दातों की सही देखबाल और ठीक से सफाई न होने के कारण अक्सर हम मसूडों की सड़न और दात-दर्द का शिकार हो जाते हैं तो आईए आगे जानते हैं दात दर्द का एक रामबान घरेलू और प्राचीन नुस्खा जो दातों की दर्द की समस्या में बहुत ही कारगर है लेकिन इस्से पहले दोस्तों अगर अभी तक आपने हमारे चैनल सेहत खजाना को सब्क्राइब ना किया हो तो इसको सब्क्राइब कर लें क्योंकि सेहत खजाना चैनल आपके लिए लाता है स्वास से सम्मंदित समस्याओं के रामबान घरेली मुश्के और जानकारी दोस्तों दातों का दर्द कम या कभी कभी बहुत जादा हो सकता है दोस्तों मसूडों में सडन और दातों के दर्द का मुख के कारण है कीटाणू होता यह है कि हम जब खाना खाते हैं तो हमारे दातों में और मसूडों में खाने के कुचांश चिपके रह जाते हैं और अगर ठीक से मूँ की सफाई न की जाए तो इनमें सडन पैदा होती है और सडन पैदा होकर किटाणू पैदा होते हैं और ये किटाणू एसिट पैदा करते हैं जो हमारे दातों की उपरी परत यानि एनेमिल को खराब कर देता है जो हमारे दातों की सुरच्छा करता है और जब हमारे दातों का एनेमिल खराब हो जाता है तो ये किटानों और सडन दातों के अंदर पहुंच जाता है हमको पता तब लगता है जब ये सडन हमारे मसूनों तक पहुंचती है और हमारे दातों में दर्द पैदा हो जाता है और कभी कभी ये दर्द इतना जादा होता है कि हम रात में सो नहीं सकते और सुबा उटने पर हमारे जेहरे पर सूजन आ जाती है और भानक सरदर्द होने लगता है लेकिन गवरानी की ज़रोत नहीं ये दोस्तों कुदरत ने हमें कुछ ऐसी चीजे दी है जो मसूणों की सडन और दातों के दर्द में रामबान साबित होती है इन में से एक है दोस्तों फिटकरी दोस्तों फिटकरी का इस्तेमाल दातों के दर्द, मसूरों के सडन और इंफेक्शन से बचने में प्राचीन काल से होता रहा है। इसके लिए दोस्तों करना यह है कि थोड़ी सी फिटकरी लेना है और उसको आग पर किसी फ्राइपैन या बरतन में धीमी आज पर पकाना है और यह जब पक जाए तो इसको ठंडा कर लें। ये दोस्तों फिटकिरी का फूल तैयार हो जाता है, इसको ठंडा कर लें और ठंडा होने पर इसको हातों से एक जीची से पीस कर पाउडर बना लें, ये पाउडर दोस्तों मसूलों की सड़न और दातों के दर्द में बहुत कारगर साबित होता है, दोस्तों इसके इस्तमाल क लिए करना यह है कि एक गिलास Πानी में इस पाूडर की चावल के एक या दो दाने की बराबर मातरा लेकर उसको एक गिलास पानी में गोलना है और इससे सुबा-शाम कुली करना है। इस पानी को थोड़ी देर अपने मुझ में र रखेंcient ताकि ये पानी आपके मसोडों और दान्तों तक ठीक से पहुंचाए उसके बाद कुली कर लें इस से आपके मसोडों की सड़न खत्म होगी और दान्तों के दर्द में बहुत जल राद ही तो दोस्तों ये तो थी दांतों के दर्द में फिटकरी के इस्तामाल की बात, अब इजाज़त दीजिए, लेकिन इससे पहले दोस्तों एक बात और कि अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो इसको लाइक जरूर करें, और इसको उन लोगों के साथ शेर करें, जिसको इनकी जरूरत है ताकि ये जानकारी दूसरे लोगों तक पहुचे और दूसरे लोगों इसका लाव उठाए और अंत में हमारा वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद